आज दिनांक 15 जनवरी 2021 को एनएसयूआई के गोपाल कृष्णा के नेतृत्व में बीबीएमकेयू के कुलपति का पुतला दहन किया गया। ज्ञात हो कि 22 दिसंबर को एनएसयूआई का प्रतिनिधिमंडल विश्वविद्यालय प्रशासन से मिला था और मांग की थी कि जितने भी छात्र छात्राओं का सेमेस्टर रिजल्ट पेंडिंग रह गया है उन सभी को क्लियर किया जाए तथा बीएसएस महिला कॉलेज की 15 छात्राओं जिनका इंटरनल मार्क्स के कारण रिजल्ट पेंडिंग है उन्हें या तो पास या तो फेल किया जाए, जिसे लेकर यूनिवर्सिटी प्रशासन ने कार्रवाई का भरोसा दिया था, लेकिन अभी तक समुचित कार्रवाई नहीं हो पाई, जिस कारण से बीबीएमकेयू की यूनिवर्सिटी के अंतर्गत सैकड़ों छात्र छात्राओं जिनका रिजल्ट नॉट क्लियर्ड है अब भी दुविधा में पड़े हुए हैं, जबकि यूनिवर्सिटी ने सेमेस्टर फोर की एग्जाम की घोषणा 22 जनवरी से कर दी है। एनएसयूआई जिसका विरोध करती है तथा मांग करती है कि पहले सभी छात्र छात्राओं का रिजल्ट क्लियर करे तथा जो छात्र पास है उन्हें सेमेस्टर फोर की एग्जाम में बैठने का मौका दिया जाए। मौके पर प्रदेश महासचिव शिवम सिंह ने कहा कि ये सरकार झारखंडियों की है, ये तानाशाही रवैया हटाए और हमारे छात्र नेताओं पे केस अविलंब हटाए, नहीं तो पूरे देश प्रदेश भर में एनएसयूआई चरणबद्ध आंदोलन करेगी। शायद विश्वविद्यालय प्रशासन भूल रही है कि तानाशाही सरकार चली गई है और तानाशाही सरकार में जो तानाशाह बैठे हुए हैं अभी भी और कुर्सी गर्म कर रहे हैं, उन्हें जाने में ज्यादा समय नहीं लगेगा। मौके पर जिला अध्यक्ष कुमार अभिरव ने कहा कि छात्र छात्राओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं चलेगा। विश्वविद्यालय प्रशासन जल्द से जल्द पेंडिंग रिजल्ट को क्लियर करे और एनएसयूआई के छात्र नेताओं पे फर्जी केस वापस ले, नहीं तो हम लोग आंदोलन के लिए बाध्य होंगे। मौके पे एनएसयूआई के रवि पासवान, अनमोल कुमार, वागीश सिंह, राजीव दास, सूरज कुमार, मुकुल, रोशन पांडे, सूरज, गब्बर कुमार आदि दर्जनों छात्र मौजूद थे।